Hello friends, myself Mohammad Saif, welcome back to my channel it's time to knowing car. तो फ्रेंड्स, आज मैं रिव्यू करने वाला हूँ मारुति सुजुकी की वैगनार पे। जी हाँ फ्रेंड्स, ये है मारुति सुजुकी की वैगनार। वेरिएंट है इसका VXI. तीन वेरिएंट में आती है WagonR, L X I, V X I और Z X I. L X I में 1.0 लीटर का petrol engine आता है, VXI में 1.0 और 1.2 लीटर का petrol engine आता है। और बात करें ZXI की तो वो ओनली 1.2 लीटर petrol engine के साथ आता है। इंजन स्पेसिफिकेशन की बात करें तो 1 लीटर के petrol engine से पावर मिलती है आपको 50 किलोवाट की। torque मिलता है आपको 90 न्यूटन मीटर का। वही हम बात करें 1.2 लीटर petrol engine की तो आपको इस इंजन से पावर मिलती है 61 किलोवाट की। torque मिलता है 113 न्यूटन मीटर का। average की बात करें तो आपको 1.0 लीटर petrol engine से आपको average मिलती है 21.79 kmpl. वही हम बात करें 1.2 लीटर petrol engine की फ्यूल एफिशिएंसी की तो 20.52 kmpl का average है। CNG में 32.52 किलोमीटर का average देती है वैगनार। अगर बात करें CNG variant की तो आपको CNG variant में पावर मिलती है 43 किलोवाट की। torque मिलता है आपको 78 न्यूटन मीटर का CNG variant WagonR में। अगर आप CNG variant लेना चाहते हैं वैगनार का तो वो LXI variant में ही अवेलेबल है। काफ़ी अच्छा average मिलता है आपको वैगनार CNG में। अगर आप वैगनार में ऑटोमेटिक लेना चाहते हैं तो variant VXI और ZXI में आपको ऑटोमेटिक मिल जाएगा। वैगनार में ऑप्शनल वेरिएंट्स भी आते हैं, जैसे VXI optional, LXI optional. इन वेरिएंट्स में आपको पैसेंजर साइड एयरबैग मिल जाते हैं। ZXI variant में ऑलरेडी दो एयरबैग आते हैं, लेकिन VXI और LXI में आपको एक ऑप्शनल मॉडल भी आता है जिसमें आपको ड्राइवर साइड के साथ साथ आपको पैसेंजर साइड भी एक एयरबैग मिल जाता है। यह है इस कार का फ्रंट लुक। फ्रंट लुक काफ़ी बोल्ड और अट्रैक्टिव है पहले से। हेडलैम्प्स इसके काफ़ी बड़े-बड़े आगे से दिखते हैं, जो कि काफ़ी कार को बोल्ड कैरेक्टर देते हैं। और यहाँ पे देखें तो आपको फ्रंट क्रोम ग्रिल्स देखने को मिलेगी, बीच में सुजुकी का लोगो मिलेगा। मैट फिनिश में आपको जिगजैग ग्रिल्स देखने को मिलेगी। और यहाँ पे आपको मिलते हैं डुअल स्प्लिटेड हेडलैम्प्स इंडिकेटर के साथ। और यहाँ साइड से आपको थोड़ी कटिंग दिखेगी हेडलैम्प्स पे। यहाँ पे फॉग लैम्प का ऑप्शन दिया हुआ है। VXI में फॉग लैम्प नहीं आते हैं, आप अलग से लगवा सकते हैं। डुअल टोन बम्पर डिज़ाइन मिलता है आपको। डायमेंशन की बात करें तो इस कार की 3.6 मीटर लेंथ मिलती है, 1.6 मीटर विड्थ मिलती है और height भी आपको मिलती है 1.6 मीटर की। turning radius मिलता है 4.7 मीटर का। फेंडर पे आपको टर्न इंडिकेटर का ऑप्शन है।
14 inch के नॉर्मल स्टील व्हील मिलते हैं आपको व्हील कैप के साथ। V X I Z X I में सेम व्हील साइज़ है। एल एक्स आई वेरिएंट में आपको 13 inch के व्हील मिलते हैं। फ्रंट में डिस्क और रियर में ड्रम ब्रेक का ऑप्शन है। 165 mm का ग्राउंड क्लियरेंस है और wheel base मिलता है 2.4 मीटर का इस कार में। बॉडी कलर्ड साइड मिरर देखने को आपको यहाँ पे मिलते हैं। इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल है। जेड एक्स आई वेरिएंट में इलेक्ट्रॉनिकली फोल्डेबल भी ऑप्शन है। यहाँ पे बॉडी कलर डोर हैंडल्स देखने को मिलेंगे। यहाँ पे C pillar black matte finish में। साइड लुक भी इस कार का काफ़ी बोल्ड है। टेल लैम्प्स की बात करें तो आपको यहाँ पे normal halogen bulb tail lamps मिलते हैं। एलईडी का ऑप्शन नहीं है। High mount stop lamp, defogger नहीं आता इस वेरिएंट में। सुजुकी का लोगो, क्रोम प्लेट फिनिश में वैगन are की बैजिंग, बम्पर पे रिफ्लेक्टर और सेंसर का ऑप्शन है। तो चलिए बूट ओपन करके देखते हैं इस कार का boot space कितना मिलता है आपको। यहाँ पे आपको मिलती है रियर पार्सल ट्रे। तो यहाँ पे मिलता है आपको 341 लीटर का boot space, जो कि काफ़ी अच्छा boot space है। यहाँ पे मिलती है स्पेयर व्हील, काफ़ी अच्छा boot space है। बूट एक्सपेंड करने के लिए आप 60-40 सीट को भी स्प्लिट कर सकते हैं। रूफ पे डिज़ाइन मिलता है आपको। यहाँ पे मिलता है एंटीना। 32 लीटर का fuel tank मिलता है आपको WAGONR में। सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो A B S, E B D, seat belt pretensioner and force limiter, dual airbag, reverse parking sensor, high speed alert system, anti theft security alarm और भी सारे सेफ्टी फीचर्स मिलते हैं WAGONR के साथ। टोटल 6 कलर में अवेलेबल है WAGONR। ये जो आप कलर देख रहे हैं ये है pool side blue, silky silver, superior white, autumn orange, magma grey और nutmeg brown में आती है WAGONR। तो फ्रेंड्स ये था इस कार का exterior. तो चलिए देखते हैं इस कार का interior की क्या-क्या फीचर्स आपको देखने को interior में मिलते हैं। मैंने ड्राइवर साइड डोर ओपन किया हुआ है। यहाँ पे आपको टोटल ब्लैक कलर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको सिल्वर डोर ओपनर मिलता है।
यहाँ पे आपको मिलते हैं पावर विंडो के कंट्रोल्स, डोर लॉक अनलॉक करने का बटन और साइड मिरर के कंट्रोल्स। यहाँ पे मिलती है आपको थोड़ी स्पेस और यहाँ पे मिलता है door mounted armrest. Fabric use नहीं है, हार्ड मटेरियल मिलता है आपको यहाँ पे। वन लीटर वाटर होल्डर और पेपर वर्क स्पेस मिलती है यहाँ पे। और यहाँ मिलता है स्पीकर। काफ़ी वाइड एंट्री है इस कार की। यहाँ पे मिलते हैं आपको एसी वेंट्स, हेडलाइट लेवलर। यहाँ पे आपको मिलते हैं पेडल्स, बोनेट खोलने का लीवर और यहाँ मिलते हैं फ्यूल लिड खोलने का लीवर। फिक्स हेडरेस्ट मिलते हैं आपको। डुअल टोन कलर में डिज़ाइन मिलता है आपको सीट्स पे। फैब्रिक का पॉलिस्ट्री है। यहाँ से सीट रिक्लाइन कर सकते हैं। टायर प्रेशर इंफॉर्मेशन। तो चलिए अंदर बैठ के देखते हैं इस कार में। रिमोट की का ऑप्शन मिलता है जिस पे आपको लॉक अनलॉक करने का बटन देखने को मिलेगा। दो की मिलती है आपको वैगनार के साथ। तो चलिए कार को ऑन कर लेते हैं, देखते हैं इस कार का इंस्ट्रूमेंट पैनल। ऐसा दिखता है इस कार का इंस्ट्रूमेंट पैनल। लेफ्ट साइड में देखें तो आपको कुछ वार्निंग लाइट्स देखने को मिलेगी। बीच में आपको मिलता है स्पीडोमीटर और एक छोटी सी मिलती है डिजिटल स्क्रीन जिस पे शो करता है average, range, kilometre, trip A, trip B, digital clock, fuel level indication, ये सारे फीचर्स शो करता है। थ्री स्पोक स्टीयरिंग व्हील मिलती है आपको सिल्वर एसेंट्स के साथ। बीच में सुजुकी का लोगो मिलता है और मिलती है एयरबैग की बैजिंग। यहाँ पे म्यूज़िक सिस्टम के कंट्रोल्स मिलते हैं आपको। यहाँ पे कॉल्स और ब्लूटूथ के कंट्रोल्स मिलते हैं। यहाँ पे हेडलाइट के कंट्रोल्स, यहाँ पे वाइपर के कंट्रोल्स और यहाँ मिलता है एसी वेंट्स। और ये मिलता है टू स्पीकर का म्यूज़िक सिस्टम, सपोर्ट करता है F M, A M, U S B, aux और ब्लूटूथ। यहाँ पे मिलता है हज़ार्ड लाइट कंट्रोल और यहाँ पे देखने को मिलेगा आपको मैनुअल डायल टाइप एसी। नीचे की तरफ आपको ट्वेल्व वी का चार्जिंग पोर्ट देखने को मिलेगा और यहाँ पे मिलती है थोड़ी स्पेस। और यहाँ पे आपको मिलता है gear knob, five manual transmission और एक रिवर्स गियर के साथ।
यहाँ पे देखें तो आपको मिलती है थोड़ी स्पेस, यहाँ थोड़ी स्पेस देखने को मिलेगी आपको। यहाँ पे आपको मिलता है manual hand brake chrome knob के साथ। को ड्राइवर साइड बात करें तो यहाँ पे आपको silver door opener, power window के कंट्रोल्स, नीचे स्पीकर का ऑप्शन है और वन लीटर वाटर होल्डर का। यहाँ पे ग्लो बॉक्स स्पेस मिलती है आपको। VXI ऑप्शनल लेंगे तो आपको यहाँ पे डुअल एयरबैग का ऑप्शन मिलेगा, ये VXI है। यहाँ पे भी मिलते हैं आपको ऐसे वेंट्स। यहाँ पे ग्रैब मिलता है आपको। को ड्राइवर साइड सनशेड में वैनिटी मिरर का ऑप्शन मिलता है। Cabin light, driver side sunshade में टिकट होल्डर का ऑप्शन मिलता है। तो चलिए बैठ के देखते हैं इस कार की रियर सीट्स पे। मैंने रियर डोर ओपन किया हुआ है इस कार का। यहाँ पे भी आपको टोटल ब्लैक कलर का ऑप्शन मिलेगा, सिल्वर डोर ओपनर मिलता है, पावर विंडो की कंट्रोल, डोर माउंटेड आर्मरेस्ट, नीचे स्पीकर की स्पेस और वन लीटर वाटर होल्डर मिलता है। ग्लास एरिया इस कार में काफ़ी बड़े बड़े हैं। विंडो ग्लास एरिया आप देख सकते हैं, काफ़ी बड़े बड़े इस कार में दिए हुए हैं। फिक्स हेडरेस्ट मिलते हैं आपको रियर सीट्स पे भी, दो हेडरेस्ट का ऑप्शन है। एडजस्टेबल हेडरेस्ट का कोई ऑप्शन नहीं है वैगनार में। यहाँ पे मिलती है आपको रियर पार्सल ट्रे। तो चलिए कार के अंदर बैठ के देखते हैं। और यहाँ आपको लेग रूम काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। हेडरूम भी ठीक ठाक मिल जाता है इस कार में, काफ़ी अच्छा हेडरूम है। फिक्स ग्रैब का ऑप्शन मिलता है आपको यहाँ पे। सीट्स पॉकेट का कोई ऑप्शन नहीं, रियर एसी वेंट्स नहीं मिलते हैं आपको। फिक्स ग्रैब मिलता है आपको यहाँ पे। यहाँ पे आपको पावर विंडो के कंट्रोल, नीचे स्पीकर की स्पेस मिलती है और यहाँ मिलता है सिल्वर डोर ओपनर। और ऐसा दिखता है इस कार का डैशबोर्ड। डुअल टोन कलर में आपको डैशबोर्ड यहाँ देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छा डैशबोर्ड लगता है रियर से। तो फ्रेंड्स ये था Maruti Suzuki WagonR VXI variant का रिव्यू। और फाइनली बात करें इस कार की प्राइस की, तो अगर आप 1.0 लीटर का इंजन लेना चाहते हैं VXI variant में तो उस कार की प्राइस है 4.90 लाख। अगर वही आप 1.2 लीटर का इंजन लेना चाहते हैं VXI variant में तो उस कार की प्राइस है 5.13 लाख। ये प्राइस ex showroom है। एग्जैक्ट ऑन रोड प्राइस जानने के लिए आप नियरेस्ट डीलरशिप पे कंटेक्ट कर सकते हैं, वहाँ पे आपको एग्जैक्ट प्राइस पता चल जाएगी इस कार की। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपने अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो वहाँ पे जाके मुझे फॉलो कर लें, क्योंकि वहाँ पे भी मैं लेटेस्ट पोस्ट डालता रहता हूँ। तो फ्रेंड्स कैसा लगा वीडियो कमेंट पे ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।